नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आ रही है दोस्तों। मैं जैसा कि आपको बताया था कि भारत की जीडीपी लगातार गिर रही है, इसके बावजूद भी जो भारत का मुद्रा भंडार है वो बहुत ऊंचे स्तर पर पहुंच गया है। और ये कितना पहुंचा है, लगभग 541 बिलियन डॉलर हो गया है। मतलब कि इस सप्ताह ये लगभग 3.4 बिलियन डॉलर बढ़ा है। अब देखते हैं कि ये कितना फायदेमंद है देश के लिए और ये कैसे काम करता है, तो आगे देखिए। विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने का एक कारण है कि आर्थिक मंदी है, लेकिन जो है भारतीय शेयर बाजारों में जो एफडीआई है वो बढ़ रहा है। और बीते कुछ महीनों में मतलब विदेशी निवेशकों ने भारतीय कंपनियों में ज़्यादा हिस्सेदारी बढ़ाई है, जैसे कि रिलायंस हुआ, एसबीआई हुआ, एचडीएफसी हुआ, तो इन बैंकों में भी खूब जमकर निवेश किया है। तो मार्च में भारत के डेट इक्विटी और सेगमेंट में ना एफपीआई से 1.2 लाख करोड़ रुपए की निकासी की कोरोना वायरस के कारण विदेशियों ने। एफपीआई जो होता है वो विदेशियों के लिए होता है एक्चुअल में, तो उससे 1.2 लाख करोड़ रुपए की निकासी की थी। लेकिन ये साल के अंत तक दोबारा मतलब कि 3-4 महीने में ही बहुत ज़्यादा निवेश हुआ है और भारत की अर्थव्यवस्था में ऐसा लग रहा है कि अर्थव्यवस्था जल्दी ही पटरी पे आ जाएगी, क्योंकि सब चीज़ें खुल चुकी है और बाकी चीज़ें भी खुल जाएगी। इसके अलावा एक और एक कारण रहा कि मतलब क्रूड की जो कीमत है उसमें गिरावट आई है। अभी आपने देखा कि सऊदी अरब ने क्रूड का जो दाम है वो घटा दिया है, जिसके कारण कि जो भारत का जो बिल है क्रूड का बहुत कम हो गया है। और विदेशी यात्रा में भी मतलब भारतीय कम खर्चा कर रहे हैं या कोई जा ही नहीं रहा है, क्योंकि वो फ्लाइट वगैरह तो चल नहीं रहे, तो इसकी वजह से कोई विदेशी यात्रा नहीं हो रही है तो पैसा खर्च नहीं हो रहा है, तो इसके बदले में विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ेगा, जायज़ सी बात है। और इसका तीसरा और मेन कारण एक और है, भारत में इतनी सारी कंपनियां क्यों आ रही? क्योंकि 20 सितंबर 2019 को रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने घोषणा की कि भाई हमारे जो भारत में जो कंपनियां आएगी उनके लिए कॉरपोरेट टैक्स है वो बहुत ही कम कर दिया जाएगा। मतलब भारत उन देशों में शामिल हो गया है जिनमें मतलब कॉरपोरेट टैक्स बहुत ही कम होता है। इसके कारण भी ये मुद्रा भंडार बढ़ रहा है और कंपनियां लगातार भारत में आ रही है। मतलब भारत एक सेफ प्लेस बनता जा रहा है चीन को छोड़कर। अभी अभी हुआ क्या है कि मतलब भारत में जो है ना जीडीपी है उसमें 23.9% की गिरावट आई है, मतलब तिमाही में ही इतनी गिरावट आई है। और ये क्यों आई है? क्योंकि मतलब मैन्युफैक्चरिंग गतिविधि और जो व्यापार में स्थिरता, मतलब कि कोई फैक्ट्री वगैरह कुछ भी नहीं चल रहा, फैक्ट्री, स्कूल, वाहन, फ्लाइट और मतलब कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी नहीं हो रही थी, तो इसकी वजह से ये गिरावट आई है। और ये गिरावट अप्रैल जून तिमाही की है, मतलब उसी 3 माह के डेटे हैं। इसके बाद तो शायद जुलाई से अब जो सितंबर का सितंबर का डेटा आएगा शायद उसमें स्थिति बदल जाए। लेकिन आज के जो हालात हैं वो उन्नीस सौ इक्यानवे के बहुत ज़्यादा विपरीत है। उस समय वित्तीय संकट से निकलने के लिए ना भारत को गोल्ड रिजर्व करना पड़ता था, मतलब पड़ गया था पूरा ही कि भाई जब तक गोल्ड रिजर्व नहीं होगा तब तक भारत वित्तीय संकट से निकल ही नहीं सकता। लेकिन आज भारत के पास सैंतीस बिलियन डॉलर का लगभग गोल्ड रिजर्व मौजूद है, जो कि किसी भी स्थिति से निपटने के लिए पर्याप्त है। अब देखते हैं कि मतलब विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ गया तो भाई इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि मतलब ग्रोथ में गिरावट भी आ गई तो जो सरकार है वो मतलब पैसा डाल के बाजार में चीज़ों को संभाल सकती है, इसलिए विदेशी मुद्रा भंडार बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और आर्थिक मोर्चे पर भी ये देश के लिए बहुत ज़्यादा आरामदायक है। और जो आयात बिल है ना उसको संभालने के लिए काफ़ी है, मतलब कि जो कि क्रूड ऑयल वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें मंगाते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पाद, तो उन सब के लिए भी ये बहुत महत्वपूर्ण है। मौजूदा समय भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार मतलब जीडीपी है उसका पंद्रह परसेंट के लगभग है। जैसे कि जीडीपी भारत की तीन सौ, तीन हज़ार दो सौ बिलियन डॉलर के करीब है, तो भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो पाँच सौ इकतालीस बिलियन डॉलर के करीब है। विदेशी मुद्रा भंडार का प्रबंधन कौन करता है? तो इसका प्रबंधन भाई आरबीआई करता है। मतलब सारा मैनेजमेंट जो है वो आरबीआई ही देखता है कि मतलब कहाँ रखना है और कैसे रखना है, किस स्थिति में रखना है, बॉन्ड के रूप में रखना है, सिक्योरिटी के रूप में रखना है, या एल ए एफ ऑपरेशन के जरिए मैनेज करना है, या गोल्ड के जरिए मैनेज करना है, या निवेशकों के जरिए मैनेज करना है। तो उसके अनुसार आरबीआई विदेशों में रखता है, कुछ अमेरिका में रखता है, यूके में रखता है, कुछ भारत में रखता है, कुछ कमर्शियल बैंकों में रखता है। तो ऐसे करके आरबीआई इसको मैनेज करता है। तो आरबीआई के पास टोटल जो है अभी तक भारत आरबीआई के पास छह सौ तिरपन टन सोना है, जो कि तीन सौ साठ टन सोना विदेशों में रखा हुआ है। और कितना बढ़ा 2014 से विदेशी मुद्रा भंडार, वो पहले 2014 में 300 बिलियन डॉलर था, जो कि अब 541 बिलियन डॉलर के करीब पहुंच गया। चीन का विदेशी मुद्रा भंडार तो आप जानते हैं तीन ट्रिलियन डॉलर है, लेकिन 2014 में ये चार ट्रिलियन डॉलर हुआ करता था, मतलब एक ट्रिलियन डॉलर की कमी आ गई, जो कि एक बुरा संकेत है। और इसके बढ़ने का कारण मैंने पहले ही बता दिया कि क्रूड ऑयल में बहुत ज़्यादा कमी आई है, कि क्रूड ऑयल ऑयल लगभग 19 डॉलर प्रति बैलर बैरल पे पहुंच गया और आगे भी ये घटने की ज़्यादा ही संभावना है, तो इससे और ज़्यादा बढ़ेगा विदेशी मुद्रा भंडार। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइए कि आगे किस सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए, किस टॉपिक से आप, आपको वीडियो चाहिए। और लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you very much for watching video.